नमस्कार, स्वागत है आपका NATION NEWS में। मैं हूं आपके साथ ऋतिक। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर से। मधुबनी के खजौली से BJP विधायक अरुण शंकर प्रसाद को जान से मारने की धमकी मिली है। साथ ही विधायक से रंगदारी भी मांगी गई है। जानकारी के मुताबिक BJP विधायक को मोबाइल से फोन करके धमकी दी गई। इसको लेकर BJP विधायक ने बासोपट्टी थाने में मामला दर्ज कराया है। वहीं पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। जांच में पता चला है कि फोन प्रदीप राय नाम के व्यक्ति के नंबर से आया है। पुलिस ने एफआईआर में प्रदीप राय को नामजद किया है। इधर विधायक ने कहा कि शाम को मोबाइल पर पहले रंगदारी मांगी गई और नहीं देने पर जान से मारने की धमकी भी दी गई। वहीं हसनपुर विधायक TEJPRATAP YADAV ने RJD के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह पर बड़ा आरोप लगाया है। तेज प्रताप ने कहा कि प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह जैसे लोगों की वजह से हमारे पिताजी लालू प्रसाद यादव की आज ये स्थिति है। आपको बता दें कि पिछले साल भी TEJPRATAP YADAV और लालू प्रसाद यादव के करीबी और पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद के बीच तकरार की खबरें आई थीं, जिसके बाद RABDI DEVI ने मामले को संभाल लिया था। तो इस पर विस्तृत जानकारी के लिए हमारे साथ PATNA से हमारे संवाददाता उत्कर्ष जुड़ चुके हैं। उत्कर्ष, TEJPRATAP YADAV का कहना है कि जगदानंद सिंह जैसे लोगों की वजह से उनके पिता पर यह कार्रवाई चल रही है। आज वो जेल के पीछे अगर है, सजायाफ्ता है तो उनकी वजह से। इस पर क्या कुछ निकलकर वहां से सामने आ रहा है उत्कर्ष?
जी हाँ ऋतिक, आज जो RJD का दफ्तर है वहां पे TEJASWI YADAV के जो बड़े भाई हैं TEJPRATAP YADAV और हसनपुर से विधायक भी हैं, वो आज दफ्तर पहुंचे। हालांकि वो 10 मिनट तक ही वहां रहे, पर उनकी जो नाराजगी थी और जो वो गुस्सा था उसको वो पचा नहीं पाए। आपको बता दें कि TEJPRATAP YADAV जब दफ्तर पहुंचे उसके बाद जो RJD के प्रदेश अध्यक्ष हैं जगदानंद सिंह, उनके स्वागत के लिए बाहर नहीं आए, जिस वजह से वो काफी नाराज हो गए।
जी
उसके बाद उन्होंने उन्हें खरी खोटी सुना दी।
जी, तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो TEJPRATAP YADAV ने जगदानंद सिंह पर, जो कि पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं RJD के, उन पर आरोप लगाया है कि आज लालू प्रसाद यादव की जो स्थिति है उनके वही जिम्मेवार हैं। वहीं आरएसएस के सरसंचालक मोहन भागवत शुक्रवार को देर शाम बिहार के मुजफ्फरपुर पहुंचे। मुजफ्फरपुर पहुंचते ही सबसे पहले उन्होंने गौ पूजन किया। उसके बाद कलमबाग चौक में स्वयंसेवक संघ के नवनिर्मित उत्तर बिहार प्रांतीय कार्यालय में पहुंचकर कार्यालय का जायजा लिया। वहीं शनिवार को भागवत प्रांतीय कार्यालय में अलग-अलग विभागों के चार बैठकों में भी शामिल होंगे।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात कर सीएम नीतीश कुमार वापस बिहार लौट चुके हैं। इस दौरान उन्होंने एयरपोर्ट पर पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि बिहार के विकास पर उनकी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और अन्य नेताओं से बातचीत हुई। साथ ही सूबे में चल रही विकास योजनाओं पर भी चर्चा की गई। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री तीन दिवसीय दौरे पर 10 फरवरी को दिल्ली गए थे।
नहीं पता चला आज तक, लेकिन समय बीत गया उसके बाद गए, मुलाकात हो गई।
अरे हैंडी कैमरा किसका है भाई?
बातचीत हुई है, कई लोगों से मुलाकात भी हो गई है। तुम गए थे इसी काम के लिए और आ गए, आज लौट करके। आज राष्ट्रपति जी से भी मिलना था, लेकिन सुबह ही उनका फोन आ गया और बातचीत हो गई। किसी कारण से उनको आज मिलना
अरे हैंडी कैमरा पीछे लाओ ना भाई।
लेकिन सब लोगों से बातचीत हुई, उपराष्ट्रपति से भी बातचीत हुई।
अरे हैंडी किसका कैमरा है?
जिस दिन गए हैं उसी रात गृह मंत्री जी अमित शाह जी और BJP के अध्यक्ष जेपी नड्डा जी, इन सब लोगों से बातचीत हुई। और जितना दिन हम जितना देर रहे वहाँ, उतना देर कितने लोग सब लोग आते रहे, सब लोगों से बातचीत करते रहे, पार्टी के लोग भी और अन्य लोग भी, तो सब लोगों
वहीं नेता प्रतिपक्ष TEJASWI YADAV ने एक बार फिर अपने ट्वीट के माध्यम से सीएम नीतीश कुमार पर तंज कसते हुए कहा कि उन्हें महान कुर्सीवाद नेता तक बताया है उन्होंने। तेजस्वी ने नीतीश कुमार का वीडियो ट्वीट कर लिखा कि बिहार के महान कुर्सीवादी मुख्यमंत्री को पता ही नहीं है कि उनके मंत्रिमंडल में शामिल 18 मंत्रियों के खिलाफ हत्या, लूट, भ्रष्टाचार, यौन शोषण, आर्म्स एक्ट, चोरी, जालसाजी, धोखाधड़ी जैसे गंभीर आपराधिक मामले दर्ज हैं। क्या इतने भोले भाले मुख्यमंत्री को कुर्सी पर बने रहने का नैतिक अधिकार है? दरअसल पीएम नरेंद्र मोदी से मुलाकात कर PATNA लौटे बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से जब PATNA एयरपोर्ट पर पत्रकारों ने इसको लेकर सवाल किया तो सीएम नीतीश ने कहा कि उन्हें इसकी जानकारी नहीं है। उन्होंने सवाल पूछने वाले पत्रकार से कहा कि यह मामला आप लोग देखें और ऐसी कोई जानकारी मिले तो उन्हें भी बताएं।
आप लोग तो देखिएगा किस पर क्या मामला है, वो तो पूरा देखिए, कोई लिख होकर के आया है, हमने नहीं देखा है। सर, अगर ऐसी बात होगी तो हमको भी जरा बताइएगा सर, हमको भी।
वहीं JDU के पूर्व नेता और चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर को शुक्रवार को बड़ा झटका लगा। प्रशासन ने उनके बक्सर स्थित घर की चारदीवारी को तोड़ दिया। बताया जा रहा है कि प्रशासन की यह कार्रवाई अधिग्रहण के चलते की गई है। फिलहाल प्रशांत किशोर की तरफ से इस संबंध में कोई प्रतिक्रिया सामने नहीं आई है।